है रहा दोस्तों यह मेरे पास हीरो की वाइक है HFD लेक तो मैं बताओंगा आज इसकी मायल्ज की सैटिंग है भू किस तरीके से करें दोस्तों माल्ज सैटिंग ऐसी बताओंगा जिससे आपकी वाइक पिट्रॉल है बहुत कम खाएगी क्योंकि दोस्तों आपको एक अच्छी मैले सेटिंग आ गई तो आप अपनी वाइक की पिट्रोल बचत कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों दिन पर दिन पिट्रोल है बहुत ज्यादा महंगी होती चलिए आ रही है तो मैं आज ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप अपनी वाइक की मैले सेटिंग करें के पिट्रोल की करते हैं कि मैले चेक कैसे करते हैं पिलग के द्वारा दोस्तो बाइक जो मैलेज डॉन कर जाती है तो पिलक के दुवारा चेक किया जाता है कि मैलेज बाइक का कैसा है तो हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप अपनी बाइक का मैलेज चेक करें उसके बाद मैलेज है वो सेट करें तो दोस्तो पिलक था मैंने खोल दिया है ये देखिए दोस्तो इस बाइक का सच में मैलेज है बहुत ज्यादा डाउन है क्योंकि इस बाइक का पिलक है वो काला निकल रहा है ये देखिए चारो और से काला ही काला नजर आ रहा है दोस्तो आपको बताएं जब आप अपनी बा साप करेंगे पिलक साप करने के एब और दो ने हैं मैंने लगा दिया है अब लगा दें यह मैने कईक हो वी लगा आप चलते हैं कारवेटर की तरफ अब बताएंगे मैलज की सैटिंग है वो किस तरीके से करें तो सबसे पहले दोस्तो एक बात और ध्यान दें अगर आप अपनी वाइक का मालज सैट करना चाहते हैं तो सबसे पहले गाड़ी का इंजन होगा मैलज तभी सैट होगा अगर गा तो दोस्तो हमने बाइक थी, इस्टार्ट कर लिए, अब आपको बताएंगे किस तरीके से मैलिस सेट करें तो ये रहा इसका RPM और ये रहा इसका AIRFUL MIXER तो सबसे पहले हम दोस्तो RPM को बढ़ा देंगी देखते हुए दोस्तो किस तरीका से RPM बढ़ रही है तो हमने दुस्तो आर पीम है जो थोड़ी बढ़ा दिये अगर आप मैले सेट कर रहे हैं तो सबसे पहले आर पीम बढ़ा दें सब्सक्राइब दोस्तों एर फुल मिक्सर को थोड़ा टैड करना आ है तोड़ी आर पीम और बढ़ा अब एर फूल मिक्सर को थोड़ा टेड करना आ है हलके हलके दोष्टों टेड करते जाए एर फूल मिक्सर को दोष्टों एक बात आपको बता दें riders find him हलके अलके टेड करना आै park where I am necessarily a.अब करें कहाँ पर rvim इसकी बढ़ रही है दोस्तों डाउन होगी डाउन होगी अब दोस्तों हम थोड़ा खोलेंगे दोस्तों इसकी आरपीम है वो इस जगा पर ज्यादा हो रही है तो हम इस से रही पर अब दोस्तों और अब आपको जोतों बताएं यह एक साइड़ करने पर दे किसटों डॉन होती जैए शेगी यानि कि दूस्तों तो उसी जगाह पर रही आरवीम उसी जगाह पर दोस्तो इसी जगाह पर इसकी आरपीम बढ़ रही है तो हम एरफोल मिक्सर को यहीं पे छोड़ देंगे अब दोस्तो आरपीम है वो कम कर लेंगे अब दोस्तो आरपीम कम कर लें आप अपने हिसाब से बाइक का आरपीम कम कर लें और इतनी कम कर लें ताकि बाइक है दोस्तो बंद ना हो तो मैंने दोस्तो और पीं 11 वह कम कर ली आप इतनी कम कर लें तक कि वह बंद ना हूँ दोस्तो और पिय है वह ज्यादा भी ने रह सकते और दोस्तो कम भी नहीं रखिंग क्यrist कि कम करोगे तो बाइक बंद बंदना हूँ तो दोस्तो इसी तरीके से मैलज है वो सेट किया जाता है देखिए दोस्तो गाड़ी की आवाज सुनिए RPM मैंने इतनी रखी है तक बाइक बंदना हो और मैंने ज्यादा भी ने किया आरपियम दोस्तो आरपियम आप लोग अपने इसाफ से सेट कर सकते हैं जतनी भी रखना चाहें दोस्तो तरीका बहुत अच्छा है मालज सेट करने का जो मैंने बताया उसी तरीके से आप लोग सेट कीजिए सबसे पहले दोस्तो प्लक खोल कर चेक करें बाइक का मालज डौन है या नहीं उसके बाद दोस्तो इंजन है वो इंजन को थोड़ा गरम कर लें अगर दोस्तो इं करें